नमस्कार स्वागत है आपका दा एंगल में मैं हूँ आपके साथ रश्मी शर्मा एक और जहाँ देश के विभिन राज्ये अभी भी कोरोना से जंग जीतने के लिए जूज रहे हैं वहीं इस संकट की घड़ी में भाजपा और केंदर की मूदी सरकार को पॉलिटिक जादा महत्पून लग रही है शायद यही वज़य है कि वह एक बाब फिर अपनी राज्यमी दिख पकड को मजबूत करने का प्रयास कर रही है जंता से ज़ादा बीजेपी को सता रही चुनावों की चंता भाजपा ने शुरू किया डोर टू डोर कैंपेन मूदी सरकार दो का एक साल पूरा होने पर किया जा रहा कैंपेन घरगर जाकर लोगों को मूदी सरकार की उपलब दियां बता रही भाजपा कोरोणा और लोक्डाउन से कमजोर हुई भाजपा की चवी कमजोर हुई चवी को फिर से मजबूत करनी की जुगत में भाजपा इंदिरो देश कोरोणा संकरमड की मार से बेहाल है इसी बीच नरेंद्र मोदी के नितरत्ववाली केंद्र की बीजपी सरकार ने अपनी लगातार दूसरी पारी का पहला वर्ष पूरा कर लिया है ऐसे में जहां कि इंदर सरकार की जिम्मेदारी देशवासियों के प्रतिय और जादा बढ़ जाती है तो बजाए देशवासियों को राहत देने के सरकार अपने इस एक वर्ष के कारेकाल की उप्रब्दियां गिराने में लग गई है इसके लिए बीजेपी ने डोर टू डोर कैंपिन की शुरुआत की है बीजेपी इसे शायद जादा एहमियत दे रही है क्योंकि आने वाले कुछ मैनों में बिहार में विदानसवा चुनाव होने वाले हैं वहीं मद्यप्रदेश में भी उप्चुनाव होने हैं ऐसे में इन चुनावों में जीत दर्ज करने के लिए भाजपा अपनी पूरी ताकत जोग देना चाती है इससे बहतर था कि भाजपा और केंद्र सरकार लॉकडाउन और कोरोना की मार जहल रही देश की जनता को कुछ राहत देते अगर वे ऐसा करती तो चुनाव में उसकी जीत वैसे ही सुनिश्चत हो जाती पर इस सीधे जनकल्यार के रास्ते को अपनाने की बजाए भाजपा ने राजनीत चमकाने का रास्ता ही चुना है और पूरी भाजपा अपने केंद्री नेत्रत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की आपता में अफसर की तलाश वाली बात को साकार करती नजर आ रही है